दोस्तों आज मैं पहुंचा हूं इस फार्म का, मैं पहले डेयरी फार्म जो डेयरी फार्म का जो वीडियो बना चुका था, आप चैनल पे देख सकते हैं, या मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, या आई बटन जो ऊपर में आपको दिखता है वहाँ भी आपको मिल जाएगा कुछ मिनटों के बाद। तो मैं यहाँ पे आज पहुँचा हूँ सिर्फ स्पेशली एक फीडिंग के लेकर के, एक फीडिंग मतलब कैसे ये चीज़ हो जाए। आप जो ये पैकेट देख रहे हैं, ये बेलर जिसको हम लोग बोलते हैं, इसमें साइलेज भरा हुआ है, किसी मतलब आटे या चावल की बोरी नहीं है ये, ये पूरा इसमें साइलेज भरा हुआ है। कहाँ से ये आया है, कहाँ से इन्होंने मंगवाया, कैसे ऑर्डर किया, किस तरीके से खिलाते हैं, खिलाने के क्या बेनिफिट है, सब कुछ हम इस वीडियो में दोस्तों सीखेंगे। यहाँ के जो संचालक है, जैसे कैसे कैसे इसको फीड कराते हैं, सब कुछ हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो मैं कहना चाहूँगा चैनल पर नए हैं तो पहले आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन का भी बटन प्रेस करें, ताकि जब भी मैं वीडियो बनाऊँ तो आपको अपडेट्स मिले। नमस्कार सर, स्वागत है हमारा इस चैनल पर।
नमस्कार,
सर कहना चाहूँगा कि ये जो अभी साइलेज मैं आपके यहाँ देख पा रहा हूँ, बहुत सारे हमारे नए नए सब्सक्राइबर भी हैं, तो थोड़ा सा आप अपना पहले परिचय दे दें हमारे नए नए दर्शकों को।
मेरा नाम शिवजी राय है।
जी, तो मैं बताना चाहूँगा कि सर ये आपने कहाँ से इसको ऑर्डर किया, कैसे आपके पास आया, कहाँ से आपको बिहार में उपलब्ध हो? क्योंकि ये जो चीज़ें हैं बिहार में बहुत सारे लोग इसके बारे में जानते भी होंगे मैं समझता हूँ, लेकिन कुछ लोग जो है इस इस चीज़ के बारे में बिल्कुल अनभिज्ञ होंगे, नहीं जानकारी होगी। तो ये चीज़ मतलब आपने कहाँ से ऑर्डर किया सर?
ये सर मैं लखीसराय से ऑर्डर किया था, चूँकि बिहार में पहले अवेलेबल नहीं था, पंजाब वंजाब में ज़्यादा लोग हैवी मिलकर को ये फीड कराते हैं साइलेज वगैरह। यह एक हरा चारा का अच्छा ऑप्शन है ये ये कह लीजिए। तो ये अभी हमारे यहाँ बिहार में इसका प्रोडक्शन शुरू हो गया है, जिससे किसानों को सहूलियत होगी और इसको खिलाने का बेनिफिट बहुत सारा है। मान लीजिए हमारा यहाँ सा, साल भर हरा चारा किसी के पास उपलब्ध नहीं रहता है, तो जिस दौरान हरा चारा यदि अवेलेबल नहीं है उस दौरान इसको खिलाया जाए तो जितने भी अच्छी नस्ल की गाय हैं उनका हेल्थ भी सही रहेगा और मिल्क प्रोडक्शन भी अच्छा बना रहेगा।
तो मतलब कि आपने इसको कैसे ऑर्डर किया था, फ़ोन पे ऑर्डर किया था या कैसे आपने ऑर्डर किया था?
हाँ, पहले से मैं उनके संपर्क में था तो फ़ोन पे ऑर्डर किया था, बाकी उसके बाद ट्रांसपोर्ट से आ गया मेरे यहाँ।
तो ट्रांसपोर्ट में मंत्रालय में कोई परेशानी आपके पास हुआ?
नहीं, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है।
तो किस रेट से आपको ये उपलब्ध हो पाया, पूरा ट्रांसपोर्टेशन खर्च अगर लेके हम देखेंगे तो?
ये मान लीजिए कि ये साढ़े पाँच रुपये पर के जी है और ये एक रुपया पर के जी का ट्रांसपोर्ट है, साढ़े छः रुपये पर के जी में ये हमारे यहाँ उपलब्ध हो गया है।
तो ये जो आप बेलर एक मैं देख पा रहा हूँ, ये कितने केजी का है?
ये बेलर है चार सौ के जी का।
400 केजी का सर तो बड़ी समस्या होता है इसको, मतलब कि मतलब कहाँ आपके बगल में रोड है क्या कहीं है?
हाँ, बगल में मेन रोड से हम लोग जुड़े हुए हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा समस्या नहीं है। और एक बार ये चूँकि एक दिन आप समस्या खड़ी समस्या होती भी है तो थोड़ा सा उठा कर इसको ले लेते हैं, तो ये कुछ दिन के लिए हमारे बड़े फार्मों के लिए सुविधाजनक चारा है।
तो मतलब कि इसको हम फिर जब स्टोर कहीं भी कर सकते हैं, कहीं स्पेशल जगह चाहिए
इसको कहीं भी बाहर रखिए, इसका पैकेजिंग इस तरह का है कि इसका एक साल डेढ़ साल तक किसी तरह की कोई खराबी नहीं आएगी इसमें।
तो फिर कैसे इसको हम खिलाएंगे? थोड़ा सा आप इसको पहले खोलना बताए दर्शकों को किस तरह से खोलना चाहिए।
देखिए, इसको पहले यहाँ से कट कर दिए हैं हम ब्लेड से, और इसके बाद देखिए इसमें से ये है ये है आपका साइलेज।
काफ़ी अच्छी क्वालिटी है सर।
हम्म। और इसमें दाना भी मिक्स है, इसमें मक्के का साइलेज है, ये कॉर्न साइलेज इसको बोलते हैं, और इसके साथ दाना भी है।
मतलब तो इसमें क्या क्या इसमें दाना भी मिक्स है
और इसको एक तरफ से खोलिए और एक पूरा सरफेस पूरा नीचे से ऊपर तक कट करके निकाल लीजिए, ताकि हाँ इसके अंदर का कंपेक्शन ऐसा है कि इसमें हवा पानी नहीं जाना चाहिए, उस हिसाब से इसके ख़राब फर्मेंटेड प्रोडक्ट है, इसलिए ख़राब होने का चांस रहता है।
पूरा, मतलब यहाँ से ऐसे कहेंगे पूरा।
तो एक तरफ से पूरा एक सरफेस पूरा कट करके निकाल लीजिए और फिर इसको ढक के रख दीजिए। अगले दिन फिर जब भी ज़रूरत हो उस हिसाब से निकाल कर खिला लीजिए।
तो इसमें क्या क्या चीज़ मतलब उपलब्ध है, जहाँ से आपने खरीदा था वो क्या क्या बताया, क्या क्या इसमें है?
इसमें मेनली मक्का ही है, और इसमें उनका ये कहना है कि इसमें मक्का के साथ जैसे थर्टी परसेंट इसमें ग्रेन मक्के का जो अनाज होता है उसका उपलब्धता है। यदि दस किलो साइलेज खिलाते हैं तो ये मान के चलिए कि उसमें तीन किलो के लगभग दाना है मक्के का।
तो आप इनको अभी अपने जो गाय हैं जो भी आप बच्चे दे रहे हैं उसका भी मैं वीडियो आप लोगों को दिखा दूंगा कि कैसे ये खा रही है। बड़ी चाव से मतलब कि मैं यहाँ पे आया और देखा कि मतलब काफ़ी अच्छे से बछिया जो है खा रही थी। तो क्या परेशानी हुआ शुरुआत में देने से और अभी क्या इनका रिजल्ट है, सब कुछ अभी पूछेंगे इनसे। तो आप इसको किस तरह से अभी खिला रहे हैं सर?
सर अभी तो हम इसको शुरू में लाए थे तो थोड़ा उतना चाव से, चूँकि पशु के लिए नया चीज़ था, स्मेल इसका और इसका स्वाद नहीं चाव से खा रहा था, लेकिन धीरे धीरे अभी स्थिति ये है कि लगता है कि दस के जी पर टाइम का दे रहे हैं तो पंद्रह या बीस के जी भी खा जाएगी, लेकिन अभी चाव से खा रही है गाय और कोई दिक्कत नहीं है।
तो मतलब कैसे खिलाना, शुरुआत शुरुआत में कैसे खिलाना चाहिए इसको?
शुरुआत में थोड़ा सा चेंजिंग कर रहे हैं, चूँकि नया फीड है इसलिए एक ही बार पूरा ना दें, दो किलो तीन किलो और धीरे धीरे उसको बढ़ाएं ताकि उनका रुमेन भी डिस्टर्ब ना हो।
तो मतलब कि खिलाने में आपको इसको और क्या क्या बेनिफिट मिला है?
बेनिफिट यह है कि सर थोड़ा हम लोग का प्रोडक्शन तो बढ़ ही जाता है, लेकिन अभी हम फ़िलहाल इस पर अभी उपयोग करें, चूँकि हमारे लिए अभी नई चीज़ है तो दाना कम कर कर हम देख रहे हैं। तो मान लीजिए जितना हम दाना पहले गाय को देते थे उससे कम दे रहे हैं, फिर भी दूध का प्रोडक्शन उतना ही बना हुआ है। लेकिन अब धीरे धीरे दाना बढ़ा कर देखेंगे पहले के बराबर कि दूध बढ़ रहा है या नहीं।
और दूध का जो हम फैट बोलेंगे या कुछ भी,
हाँ, दूध का फैट एस एन एफ मेरा बढ़ गया, चूँकि हम लोग समिति से जुड़े हुए हैं सुधा के, तो पहले हम लोग का पर डे का वहाँ कंप्यूटराइज स्लिप निकलता है, तो पहले हमारा फैट था तीन चार तीन पाँच, अभी फ़िलहाल चार एक चार दो है, और एस एन एफ भी आठ जीरो के लगभग रहता था, जो आठ एक आठ दो आठ तीन तक जा रहा है।
तो मतलब कि खिलाने के लिए आप डाइजेशन में क्या प्रॉब्लम है, कुछ है क्या ऐसा डाइजेशन में कुछ प्रॉब्लम होता है क्या?
नहीं, बिल्कुल नहीं, इससे डाइजेशन बहुत अच्छा हो जाता है। किसी भी गाय का गोबर जो है आप देखेंगे इसमें फाइबर इतना है कि वो गोबर बहुत अच्छा बना देता है और डाइजेशन में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम
तो मतलब कि इसको भूसा के साथ देंगे या और किसी के मतलब कैसे सूखा देंगे या भिगो के देंगे, कैसे देंगे सर?
नहीं। सूखा ही साइलेज सूखा ही खिलाने का तरीका है। और इसमें यदि आप दस के जी देते हैं तो थोड़ा सा रूमेन के बैलेंस के लिए सूखा चारा इसमें बहुत कम, एक के जी तक भूसा ही मिक्स कर दीजिए। उसके बाद इस पर आप सूखा दाना जो भी आपका कंसनट्रेट मिक्सचर है उसको डाल के खिला दीजिए, कोई दिक्कत
तो एक गाय को आप कितना देते हैं ये?
अभी फ़िलहाल हम दस के जी दे रहे हैं एक टाइम का, दोनों टाइम का मान के चलिए बीस के जी पर डे।
अभी दस के जी दे रहे हैं तो एक टाइम का दस के तो मतलब शुरुआत में खिलाते तो ऐसा हुआ था कि कभी गाय आपकी नहीं खा रही थी या कुछ भी?
हाँ, शुरू में दो तीन दिन दिक्कत होती है, उसके बाद फिर जब गाय एडजस्ट हो जाएगी तो फिर इसके बगैर वो रहती भी नहीं है।
तो एडजस्टमेंट कैसे आपने किया फिर?
धीरे धीरे सर वो स्वाद उसको लग गया। थोड़ा सा शुरू में दिक्कत होती है। अभी फ़िलहाल ये स्थिति है कि कोई भी गाय आप देखेंगे दो से पाँच मिनट में बहुत तेज़ी से खा लेती है।
अच्छा, प्रेग्नेंट अगर गाय रहती है तो फिर उसको कितना हम देंगे ये?
देखिए, प्रेग्नेंट है तो उसको मतलब ये इसका कोई वो प्रेग्नेंट से कोई संबंध नहीं है, वो उसकी ज़रूरत के हिसाब से आप दे सकते हैं।
और बछिया जो भी है उसको कितना देंगे सर?
बछिया को दो से तीन के जी।
दो से तीन के जी। तो मतलब लाने में भी आपको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, मतलब कि आसानी से आपको वहाँ से उपलब्ध हो गया, आ गया, कोई परेशानी नहीं हुआ।
हाँ हाँ, उपलब्ध हो गया, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है।
तो मैं इनका नंबर जो जहाँ से भी आपने मतलब कि मंगाया तो आप उनका मैं नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप आप दे देंगे, आप हमें उनका नंबर मैं डाल दूँगा।
हाँ बिल्कुल, उनका नंबर आपको दे देंगे।
तो दोस्तों काफ़ी मतलब अच्छा है आपका फीडिंग कॉस्ट, मतलब तो अब पहले जो आपका फीडिंग कॉस्ट था और अभी silage दे रहे हैं तो फीडिंग कॉस्ट में कोई डिफरेंस आया नहीं आया है?
फीडिंग कॉस्ट में वही है कि मान लीजिए आपका थोड़ा सा कंसनट्रेट मिक्सचर का जो भी पैसा है वो आपका बच रहा है और मिल्क प्रोडक्शन उतना ही है। चूँकि अभी हमारे यहाँ लेट लैक्टेशन पीरियड में सारी गाय हैं, इसलिए हम बहुत ज़्यादा वो अंतर नहीं है दूध पे, दूध उतना भी बना रहा है और फीड वो कम हो जाए तो ठीक ही है।
तो मतलब कि बेहतर होगा कि आप हरा चारा के मतलब कि बदले में ये दे,
हाँ, हरा चारा का कहिए कि ये विकल्प है।
उसका विकल्प है, ऑप्शन है।
हाँ
और बाकी दाना उना जो भी हम चोकर उकर जो भी देते हैं वो सब बिल्कुल बंद हो, उसको देते रहें,
हाँ, उसको देते रहे। हाँ बिल्कुल देना है, उसको बंद नहीं करना है।
उसको बंद नहीं करना है।
कम कर सकते हैं आप, बंद नहीं कर सकते हैं।
इसके पीछे कारण सर बंद कर दे, कम हो जाएगा, उसमें कोई मत।
दूध का आपका प्रोडक्शन कम हो जाएगा। silage का अलग रोल है, दाना का अलग रोल है, सीधे सीधे समझ लीजिए। silage का अलग रोल है, ड्राई भूसा का अलग रोल है, कंसनट्रेट मिक्सचर का अलग रोल है। तीनों का मिक्सचर जिसको हम लोग पूरा बना कर देते हैं उस हिसाब से खिलाना पड़ेगा। ये नहीं कि आप silage खिला रहे हैं तो दाना नहीं देगा, ऐसा संभव नहीं है। कम कर सकते हैं, यदि silage में बहुत आपके दाना है तो थोड़ा कम कर दीजिए, लेकिन बंद नहीं कर सकते हैं।
काफ़ी अच्छी जानकारी है सर आपने दी है, मैं बताना चाहूँगा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।